जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। आज है 1 सितंबर। चलिए आज का देखते हैं करंट अफेयर्स। तो पहला प्रश्न है, 30 अगस्त 2021 को पैरा ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? अवनी लेखरा, महिमा, राधिका या इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा अवनी लेखरा। अवनी लेखरा स्वर्ण पदक जीतने वाली पैरा ओलंपिक में पहली भारतीय महिला बन गई हैं। बात करें अवनी लेखरा ने अवनी लेखरा ने 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग में गोल्ड पदक गोल्ड पदक जीती हैं। और बात करें पैरा ओलंपिक में चौवन सदस्य दल गए हैं। और पैरा ओलंपिक में ध्वजवाहक कौन हैं? वो हैं टेकचंद। और बात करें पैरा ओलंपिक में पहला पदक भाविना बेन पटेल, जो कि सिल्वर मेडल किस सम, किस खेल से संबंधित? टेबल टेनिस से। और बात करें ओलंपिक और पैरा ओलंपिक में इतिहास, ओलंपिक और पैरा ओलंपिक के इतिहास में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? वो बनी अवनी लेखरा। और बात करें सुमित अंतिल ने भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है और यह कहाँ के हैं? यह हैं हरियाणा के। और बात करें टोक्यो पैरा ओलंपिक का शुभंकर क्या है? वो है सुमेटी। और राजनाथ राजनाथ सिंह ने आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट पुणे का नाम बदलकर क्या रख दिया? नीरज चोपड़ा स्टेडियम। चलिए अगला प्रश्न है, जो लोग चैनल पर नए हों प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, एक बार शेयर भी कर दीजिए। और जो लोग सब्सक्राइब किए हैं चैनल वो भी प्लीज़ एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिए। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर लड्डू वितरण योजना का शुभारंभ किया है? गांधीनगर, भोपाल, रांची, लखनऊ। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा गांधीनगर। यह गर्भवती महिलाओं को मिलेंगे, एक महीने में पंद्रह लड्डू दिए जाएंगे जो कि पौष्टिक होंगे। इससे कुपोषण को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के विकल्प के रूप में बहुउद्देशीय बंदरगाह कौन सा है? वह है नारगोल बंदरगाह। कहाँ पड़ता है? गुजरात में। बात करें गुजरात के मोटेरा में स्थित क्रिकेट स्टेडियम का नाम क्या रखा गया है? वो रखा गया नरेंद्र मोदी स्टेडियम। और बात करें सत्याग्रह अगेंस्ट पॉल्यूशन नामक मूवमेंट कहाँ शुरू किया गया? यह शुरू किया गया गुजरात में। किसने शुरू किया? वह शुरू किया विरल देसाई ने इसे शुरू किया। बात करें किस राज्य से गांव या बालिका पंचायत आयोजित किया जाएगा? वो किया जाएगा कुआरिया गुजरात से। और यूनेस्को में शामिल भारत का चालीसवां धरोहर कौन सा है? वह है धौलावीरा। और बात करें भारत का पहला हरित औद्योगिक शहर कौन सा है? वह है कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में फिट इंडिया ऐप किसने लॉन्च किया है? अनुराग सिंह ठाकुर, मनोहर लाल खट्टर, थावरचंद्र गहलोत, सुबोध कुमार जायसवाल। तो इसका सही आंसर होगा अनुराग सिंह ठाकुर ने fit India mobile app launch किया है। 29 अगस्त 2019 को फिट इंडिया मूवमेंट शुरू हुआ था। इसके दो साल पूरे हो गए और 29 अगस्त को ही खेल दिवस भी मनाया जाता है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के तीसरे संस्करण का आयोजन गुवाहाटी असम में और चौथे का पंचकुला हरियाणा में होगा। बात करें खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी के दूसरे संस्करण का आयोजन कहाँ होगा? वो होगा कर्नाटक। पहला कहाँ हुआ? वह हुआ भुवनेश्वर में। चलिए बात करते हैं राष्ट्रीय खेल यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय कहाँ खोला गया? वह खोला गया मणिपुर में। और खेल को उद्योग का दर्जा देने वाला पहला राज्य कौन सा है? वह है मिजोरम। बात करें मेजर ध्यानचंद यूनिवर्सिटी कहाँ पर खोलने की घोषणा हुई है? वह खोलने की घोषणा हुई है मेरठ, उत्तर प्रदेश में। चलिए अगला प्रश्न है, चर्चा में रहा ईडा। ईडा क्या है? पौधे की प्रजाति, अंतरिक्ष उपग्रह, हरिकेन तूफान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा हरिकेन तूफान। ईडा क्या है? वो हरिकेन तूफान है। हरिकेन पृथ्वी के सबसे शक्तिशाली और हानिकारक तूफान होते हैं। इसकी उत्पत्ति मैक्सिको की खाड़ी के आसपास हुआ है और ईडा जो है वो अमेरिका के अंदर से टकराया है। और इसे ऑस्ट्रेलिया में क्या कहते हैं? ईडा को इसे कहते हैं विली विलीज। और बात करें यह चक्रवात निम्न वायु दाब पर बनता है। और यास चक्रवात का नामकरण किस देश ने किया? यह किया ओमान ने। और तौकाते चक्रवात का नामकरण किस देश ने किया? यह किया म्यांमार ने। और बात करें निसर्ग चक्रवात का नामकरण किस देश ने किया? यह किया बांग्लादेश ने। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में कहाँ पर दुनिया का सबसे ऊंचे फिल्म थिएटर का उद्घाटन किया गया है? उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, लद्दाख। तो इसका सही आंसर होगा लद्दाख। लद्दाख में दुनिया के सबसे ऊंचे फिल्म थिएटर का उद्घाटन किया गया है। सबसे ऊंचा mobile air traffic control centre यह भी लद्दाख में ही बनाया गया है। अब बात करें देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट कहाँ शुरू हुआ? यह भी लद्दाख में ही शुरू हुआ। और बात करें विश्व की सबसे ऊंची सड़क कहाँ बनाई जा रही है? यह बनाई जा रही है लद्दाख में। कितने फीट की है? उन्नीस हज़ार तीन सौ फीट की। यह प्रोजेक्ट हिमांक के तहत बनाई जा रही है। अब बात करें सियाचिन किस नदी घाटी में स्थित है? यह लद्दाख में। यह सबसे ऊंचा युद्ध स्थल है। चलिए अगला प्रश्न है, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने किस महीने को पोषण मनाने की घोषणा की है? सितंबर 2021, अक्टूबर 2021, अगस्त 2021, जुलाई 2021। तो इसका सही आंसर होगा सितंबर 2021 को पोषण महीने पोषण महीने के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। यह एक सितंबर से सात सितंबर तक, एक सितंबर से सात सितंबर तक मनाया जाएगा। सॉरी, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के मंत्री कौन? वो हैं स्मृति ईरानी। बात करें यह एक सितंबर से सात सितंबर तक मनाया जाएगा। बात करें राष्ट्रीय पोषण मिशन 8 मार्च 2018 में झुंझुनू राजस्थान में शुरू हुआ था। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत का पहला quantum computer simulator toolkit launch किया है, यह किसने विकसित किया है? D DAC, IIT Roorkee, IISc Bengaluru या उपर्युक्त तीनों। तो इसका सही आंसर होगा उपर्युक्त तीनों। तीनों ने quantum computer simulator toolkit launch किया है। बात करें पेगासस क्या है? यह जासूसी करने वाला सॉफ्टवेयर है। और किस देश में सीमोर्ग नामक एक सुपर कंप्यूटर विकसित किया? यह ईरान ने विकसित किया। और सुपर कंप्यूटर का जनक कौन है? वह है विजय भटकर। और बात करें भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन? वो है परम आठ हज़ार। और बात करें विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन है? वह है फुगाकू। और बात करें मानव कंप्यूटर के रूप में किन्हें जाना जाता है? वह जाना जाता है शकुंतला देवी को। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य सौ प्रतिशत वयस्क आबादी को टीके की पहली खुराक देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, बिहार, केरल। तो इसका सही आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। रेबीज मुक्त पहला राज्य कौन सा है? वह है गोवा। बात करें टीबी मुक्त पहला केंद्र शासित प्रदेश, वह है लक्षद्वीप। बात करें सौ प्रतिशत टीकाकरण वाला पहला शहर कौन सा है? वह है भुवनेश्वर। और सौ प्रतिशत टीकाकरण वाला पहला गांव कौन सा है? वह है वेयान गांव। कहाँ पड़ता है? जम्मू कश्मीर में। और भारत का पहला सौ प्रतिशत वयस्क आबादी के टीकाकरण वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? वह है लद्दाख। और सौ प्रतिशत एलपीजी गैस कनेक्शन वाला पहला राज्य कौन सा बना? वह बना हिमाचल प्रदेश। बात करें ई कैबिनेट प्रणाली वाला राज्य कौन सा है? वह है हिमाचल प्रदेश। चलिए अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस राज्य में माई पैड माई राइट परियोजना का उद्घाटन किया है? यहाँ किया है होगा, किया है त्रिपुरा, केरल, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। तो किस राज्य में किया है? तो यह इसका सही आंसर होगा त्रिपुरा। चलिए अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? तीस अगस्त, तीस जुलाई, तीस जनवरी, तीस जून। तो इसका सही आंसर होगा तीस अगस्त। चलिए देख लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण दिवस, प्रमुख दिवस जो कि जनवरी से लेके अब तक के सबसे महत्वपूर्ण है, एक बार जरूर देखिएगा। अंग्रेजी नववर्ष कब मनाया जाता है? एक जनवरी को। और प्रवासी भारतीय दिवस नौ जनवरी को। विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी को। बात करें राष्ट्रीय युवा दिवस जो कि स्वामी विवेकानंद जयंती पर मनाया जाता है 12 जनवरी को। और थल सेना दिवस 15 जनवरी को। और भारतीय तटरक्षक बल स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? एक फरवरी को। और विश्व आर्द्र भूमि दिवस दो फरवरी को मनाया जाता है। विश्व कैंसर दिवस चार फरवरी को मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? इक्कीस फरवरी को। और राष्ट्रीय विज्ञान दिवस यह अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। और विश्व वन वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? तीन मार्च को। और राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? आठ मार्च, सॉरी, चार मार्च को। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है आठ मार्च को। और विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह मार्च को। और विश्व टीकाकरण दिवस सोलह मार्च को। विश्व खुशहाली दिवस यह मनाया जाता है बीस मार्च को। और विश्व गरेवा दिवस भी मनाया जाता है बीस मार्च को। और विश्व वानिकी दिवस यह मनाया जाता है इक्कीस मार्च को। और विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को मनाया जाता है। और बात करें जलियांवाला बाग दिवस कब मनाया जाता है? तेरह अप्रैल को मनाया जाता है। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती यह चौदह अप्रैल को मनाया जाता है। और विश्व जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? यह बाईस मार्च को मनाया जाता है। और पृथ्वी दिवस या अर्थ डे कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है बाईस अप्रैल को। और राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है चौबीस अप्रैल को। और विश्व मलेरिया दिवस यह मनाया जाता है पच्चीस अप्रैल को। चलिए बात कर लें विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है तीन मई को। और राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है ग्यारह मई को। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? बाईस मई को। और राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है चौबीस मई को। विश्व तंबाकू निषेध दिवस यह मनाया जाता है इकतीस मई को। और विश्व पर्यावरण दिवस पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को। और बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है बारह जून को। और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है इक्कीस जून को। और अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है तेईस जून को। बात करें राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है उनतीस जून को। और विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। और कारगिल विजय दिवस यह मनाया जाता है छब्बीस जुलाई को।
और बात करें विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है उनतीस जुलाई को। और अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस यह मनाया जाता है उनतीस जुलाई को। और राष्ट्रीय खेल दिवस यानी मेजर ध्यानचंद जयंती कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है उनतीस अगस्त को। और शिक्षक दिवस यानी सर्वपल्ली राधाकृष्णन जयंती कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है पाँच सितंबर को। और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस अगर बात करें तो मनाया जाता है आठ सितंबर को। और बात करें हिंदी दिवस कब मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है चौदह सितंबर को। और विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी को। ऐसे ही शिक्षक दिवस मनाया जाता है पाँच सितंबर को, लेकिन अगर बात करें अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस तो मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को। तो चलिए आज का करंट अफेयर्स यही था। तो अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। चलिए फिर मिलते हैं कल नए वीडियो में नए ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।